नमस्कार। बहुत सारा ये कंफ्यूजन है आजकल कि ईवी लें या कोई petrol कार लें, ईवी या petrol. और इसको ना सब लोग सिर्फ नंबर से बताने की कोशिश करते हैं, ईवी इतने की आएगी, इतना पर किलोमीटर कॉस्ट है, petrol car इतने की, इतना पर किलोमीटर। ये सही तरीका नहीं है। और चॉइस क्या सिर्फ इन दोनों के बीच में है या एक तीसरा ऑप्शन भी है? आज ना इस वीडियो के बाद आपको ये कंफ्यूजन कभी नहीं रहेगा, हमेशा के लिए खत्म होने वाला है। आज हम डेफिनेटली कॉस्ट के बेसिस पे कंपेयर करेंगे और रियलिस्टिक कॉस्ट के बेसिस पे, थ्योरेटिकल नंबर के बेसिस पे नहीं, प्रैक्टिकल नंबर के बेसिस में डिस्कस करेंगे सारे फैक्टर्स को कंसिडर करके कि सच में कौन सी चलाने में ज्यादा किफायती पड़ती है, सस्ती पड़ती है, प्लस कन्वीनियंस वाइज कौन सी बेटर है, दोनों के प्रोज एंड कॉन्स क्या है, एनवायरमेंट वाइज कौन सी बेटर है, और फ्यूचर में आज ऐसा दिख भी रहा है तो दो साल बाद, चार साल बाद चलाते हुए उस समय क्या रेगुलेटरी चेंजेस आने वाले हैं, दो चार साल बाद कौन सी गाड़ी आपके पास हो तो ज्यादा बेटर रहेगा। हर फैक्टर को आज हम डिस्कस करके ये कंक्लूजन निकालेंगे कि petrol बेटर है, ईवी बेटर है, या फिर आपको तीसरे ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए जिसके बारे में हम अभी भी काफी कम सुनते हैं, लेकिन हो सकता है वो बेस्ट ऑप्शन हो। तो आज जानते हैं कौन सी है कार में बेस्ट चॉइस इन पीके बोला। हम ज्यादातर कैलकुलेशन के लिए ना कंपेयर करेंगे सेम मॉडल्स, तो जैसे नेक्सॉन का टॉप मॉडल petrol वाला जो लगभग पंद्रह लाख के आसपास का आता है, और नेक्सॉन की ही ईवी मैक्स का टॉप मॉडल जो नाइनटीन, नाइनटीन पॉइंट फाइव लाख के आसपास आता है। सिमिलरली हमने टियागो के प्राइसेस देखे तो टियागो का टॉप मॉडल petrol वाला नौ लाख का है और ईवी वाला ट्वेल्व पॉइंट फाइव लाख का है। तो बाकी भी जब मॉडल्स हमने देखे तो एक पहला कंक्लूजन ये है कि ईवी शुरू में खरीदने में बैटरी साइज के हिसाब से petrol car से तीस से चालीस परसेंट, थर्टी फोर्टी परसेंट ज्यादा महंगी है। तो अभी स्कोर कार्ड मेंटेन करते हैं, किन किन चीजों में ईवी अच्छी है, किन किन चीजों में petrol. Up front cost thirty forty percent EV का ज्यादा है petrol car को, पहला एडवांटेज सस्ता होना, अप फ्रंट कॉस्ट सस्ता होना। सेकेंड डिसएडवांटेज, ईवी में अगले साल से जब आप इंश्योरेंस रिन्यू करवाओगे तो इंश्योरेंस भी महंगा आएगा। क्यों? क्योंकि कार महंगी है। उन्नीस लाख का इंश्योरेंस का प्रीमियम हर साल महंगा होने वाला है कंपेयर टू पंद्रह लाख का हर साल का इंश्योरेंस। हाँ, वो जो कार की डिक्लेयर्ड वैल्यू है वो भी कम होती जाएगी, लेकिन ऑन एन एवरेज इंश्योरेंस भी मैंने कई सारे कोट्स चेक करके पर्सनली देखे, रफली थर्टी परसेंट अगेन ईवी का इंश्योरेंस महंगा होता है। तो वो एक रिकरिंग कॉस्ट है, आप हर साल सात आठ दस हजार रुपए एक्स्ट्रा देने वाले हो ऑन इंश्योरेंस। इसके बाद तो अभी स्कोर कार्ड हो गया, petrol कार्स को दो पॉइंट्स, ईवी को अभी तक नहीं, लेकिन अब ईवी का नंबर आने वाला है। अब जब हम मंथली कॉस्ट के कंपैरिजन में आ रहे हैं तो हमने एक अजम्पशन लिया है कि दस हजार किलोमीटर पर ईयर कार चलेगी, आठ सौ साढ़े आठ सौ किलोमीटर पर मंथ, रफली दस बारह हजार का ही एक एवरेज घर की रनिंग होती है, इसलिए वो अजम्पशन लिया है। अब जब ये अजम्पशन पे हम रनिंग कॉस्ट पे आएंगे ना, पर किलोमीटर कॉस्ट क्या आती है, तो दो ऑप्शन थे। या तो वो क्लेम मान लो जो कार कंपनियां बोलती हैं कि हमारा माइलेज है या रेंज है। जैसे नेक्सॉन ईवी मैक्स बोलती है कि उनकी रेंज है साढ़े चार सौ किलोमीटर, लेकिन जिन्होंने भी रिव्यू किया है, यूजर एक्सपीरियंस वगैरह है कि एक्चुअल में आता है तीन सौ किलोमीटर के आसपास की रेंज। किसी के लिए ज्यादा हो सकती है, किसी के लिए कम, based on running conditions, driving style etcetera, लेकिन रफली तीन सौ किलोमीटर के आसपास की रेंज आती है on an average. Versus petrol cars का भी यही हाल है। नेक्सॉन petrol बोलती है माइलेज सत्रह अट्ठारह का, मोस्ट लोगों को जो मिक्स ऑफ सिटी और हाईवे ड्राइविंग करते हैं उनको एवरेज आता है बारह के आसपास का। अब इसमें एक चीज अच्छी थी कि जो क्लेम है ना उससे एक्चुअल रियलिटी petrol और ईवी दोनों के केस में यह था कि जितना क्लेम किया जा रहा है माइलेज या रेंज, उससे सिक्सटी के से सेवेंटी परसेंट के बीच में एक्चुअल आपको रेंज या माइलेज मिलता है। तो हम एक्चुअल रेंज के बेसिस पे कंपैरिजन करते हैं, क्योंकि रनिंग कॉस्ट तो क्लेम वाले बेसिस पे आनी नहीं है, उससे तो आपको साठ परसेंट का ही एवरेज माइलेज या रेंज मिलना है। तो हम एक्चुअल रनिंग कॉस्ट कंपेयर करेंगे बेस्ड ऑन एक्चुअल फिगर्स। तो हमने नेक्सॉन petrol का माइलेज माना है बारह किलोमीटर पर लीटर का, और नेक्सॉन ईवी मैक्स की रेंज हमने मानी है तीन सौ किलोमीटर की। इसमें एक अगला फैक्टर आता है, petrol प्राइसेस, जो शहर शहर अलग हैं। तो पचानवे से लेके एक सौ दस रुपए तक petrol कॉस्ट हैं इंडिया में अलग अलग जगह। लेकिन कैलकुलेशन को आसान करने के लिए ये कॉस्ट हमने अज्यूम की है सौ रुपए पर लीटर की, रनिंग कॉस्ट को कैलकुलेट करने के लिए। उसी तरह इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस भी हर शहर में अलग अलग हैं, चार रुपए यूनिट, पांच रुपए, छह रुपए, सात रुपए। इसको भी फेयर सिंपल रखने के लिए और थोड़ा हायर साइड पे ही रखने के लिए इसको अज्यूम किया है छह रुपए पर यूनिट के हिसाब से। तो petrol कॉस्ट हम मान रहे हैं सौ रुपए और इलेक्ट्रिसिटी की कॉस्ट मान रहे हैं छह रुपए पर यूनिट। तो अब इस हिसाब से हमको ये ध्यान रखना है, पहला, आपने ईवी अगर नेक्सॉन की खरीदी तो आपने चार लाख रुपए एक्स्ट्रा पे किए हैं ईवी खरीदने के लिए। तो मुझे कितने साल लगेंगे मेरे चार लाख रुपए रिकवर करने में अगर मेरी ईवी दस हजार किलोमीटर पर ईयर चलती है, तो कितने सालों में रिकवरी आने वाली है? तो देखो, हम मान रहे हैं ईवी की रेंज है तीन सौ किलोमीटर और बिजली का चार्ज है छह रुपए पर यूनिट। अब इसकी बैटरी की कैपेसिटी है कुछ बयालीस किलोवाट्स की, कुछ एनर्जी लॉस वगैरह भी होगा रफली। इसको चार्ज अगर आप घर में करोगे, घर के चार्जर पे जहां की प्राइस भी सब्सिडाइज होता है बिजली का, तो आपको चार्जिंग कॉस्ट रफली पचास यूनिट बिजली लगनी है, पैंतालीस पचास यूनिट, छह रुपए पर यूनिट के हिसाब से आपको तीन सौ रुपए की कॉस्ट आने वाली है। और तीन सौ रुपए की बिजली से जब वो गाड़ी चार्ज होगी तो तीन सौ किलोमीटर चलेगी, यानी घर पे अगर आप चार्ज करोगे तो आपको एक रुपए पर किलोमीटर की कॉस्ट आने वाली है। वर्सेस इसको अगर आप कमर्शियली फास्ट चार्जर से चार्ज करोगे किसी petrol पंप पे, ढाबे पे, सर्विस सेंटर पे, तो ये कॉस्ट दुगनी हो जानी है या उससे भी ज्यादा थोड़ी सी हो जानी है, बट हम दुगनी मानते हैं, तो आपको दो रुपए पर किलोमीटर के आसपास की कॉस्ट आने वाली है। अब ज्यादातर समय जब तक मजबूरी नहीं है, हम लंबा रास्ता तय नहीं कर रहे हैं, हम घर में ही चार्ज करने वाले हैं, तो हम इसकी कॉस्ट एक रुपए ही मानते हैं। घर पे चार्ज करने की कॉस्ट एक रुपए आने वाली है। अब petrol सौ रुपए का है और माइलेज बारह के आसपास का है, यानी अगर मैं सौ को डिवाइड करूं बारह से तो ये साढ़े आठ, आठ साढ़े आठ पर किलोमीटर की कॉस्ट आने वाली है, आठ से साढ़े आठ रुपए। यानी कि ये तो क्लियर है कि ईवी के मुकाबले petrol गाड़ी को चलाने की कॉस्ट, अगर नेक्सॉन को मैं एवरेज एक सैंपल मानूं और हर गाड़ी का लगभग इसके आसपास ही है, तो आठ गुना ज्यादा महंगा है petrol car को चलाना पर किलोमीटर। लेकिन मैंने चार लाख रुपए एक्स्ट्रा दिए हैं, उसको रिकवर करने में कितना टाइम लगेगा? तो अगर मैं साल के दस हजार किलोमीटर इस गाड़ी को चलाता हूं तो petrol गाड़ी को चलाने की कॉस्ट आई आठ रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से एट्टी थाउजेंड रुपीज, और ईवी को चलाने की कॉस्ट आई दस हजार किलोमीटर एक रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से दस हजार रुपए। यानी पर ईयर अगर मैं दस हजार किलोमीटर चला रहा हूं तो I will save seventy thousand rupees. लेकिन मैं हर साल आठ दस हजार रुपए इंश्योरेंस में भी एक्स्ट्रा दे रहा हूं। चलो उसको अभी हटाते हैं, वो एक तरह से ऑफसेट हो जाता है क्योंकि petrol car का थोड़ा मेंटेनेंस ज्यादा होता है, तो मैं इंश्योरेंस में सात आठ हजार रुपए एक्स्ट्रा दे रहा हूं ईवी में, लेकिन मैं petrol गाड़ी में क्योंकि पार्ट्स ज्यादा हैं, इंजन है, क्लच है, गियर है, बहुत सारे पार्ट्स हैं, उनको मेंटेन करने की कॉस्ट ज्यादा हो जाती है, तो ये एक तरह से ऑफसेट हो जाता है। अब एक साल में मैं सत्तर हजार रुपए एक्स्ट्रा पे कर रहा हूं petrol car को चलाने के, यानी पर ईयर मेरे सेवेंटी थाउजेंड रुपीज एक तरह से रिकवर हो रहे हैं। ऐसे में मुझे चार लाख तक पहुंचने तक छह साल लग जाएंगे, यानी छह साल में मैं four point two lakh rupees save कर पाऊंगा जो मैंने एक्स्ट्रा पे किए थे एक ईवी लेने के लिए, ये सोच के कि मेरी कॉस्ट बचेगी। तो छह साल में ब्रेक इवन पे मैं पहुंच रहा हूं, उसके बाद सेविंग्स चालू होंगी। कई लोग यहीं पर रुक जाते हैं, लेकिन ये सही नहीं है, क्योंकि इसमें हमको एक और फैक्टर देखना है। एक जगह ना जब मैं ईवी ले रहा हूं तो मैं चार लाख रुपए एक्स्ट्रा अपफ्रंट दे रहा हूं, वो मेरे पहले ही दिन चले गए, वर्सेस petrol में मैं हर साल सत्तर हजार रुपए डाल रहा हूं। तो मान लो मैंने ईवी ली, मेरे उन्नीस लाख रुपए लग गए, वर्सेस मैंने petrol car ली पंद्रह लाख की, जिसपे फिर मैं सेवेंटी थाउजेंड का petrol डलवाऊंगा उस साल।
तो पहले साल मेरे को मेरी petrol car की कॉस्ट पड़ी fifteen lakh seventy thousand, fifteen lakh की कार और सेवेंटी थाउजेंड का petrol, यानी पहले साल मेरे three lakh thirty thousand rupees बच गए जो चले जाते अगर मैं ईवी लेता। वो थ्री लाख थर्टी थाउजेंड मैं बैंक में एक साल रख के उस पर ब्याज भी कमा सकता हूं। अगले साल मेरे को सेवेंटी थाउजेंड का ही petrol लगा, अभी भी 2.6 लाख रुपीस बच गए बैंक में, यानी 2.6 लाख पे मैं दो साल ब्याज कमाऊंगा। तीसरे साल भी और सत्तर हजार गए, 1.9 लाख, लगभग दो लाख रुपए बच गए, मैं उस दो लाख पे तीन साल तक ब्याज कमाया। तो अगर मैं उस पैसे को बैंक में रखूं, कुछ पैसे पे मैं पांच साल ब्याज कमाऊंगा, कुछ पे चार, तीन, दो, एक, और फिर मैं इसकी कॉस्ट को कंपेयर करूंगा ना, तो असली ब्रेक इवन ना आठ नौ सालों में आ रहा है। नौ साल तक लग जा रहे हैं मुझे एक्चुअली में ब्रेक इवन करने में। अब यहां भी कहानी खत्म नहीं होती। इस बैटरी पे जो वारंटी है ना, ज्यादातर कंपनियां सात से दस साल तक की वारंटी दे रही हैं, और मैंने देखा कि नौ साल तो मुझे ब्रेक इवन करने में ही लग रहे हैं। अब जब ब्रेक इवन हुआ नहीं, जैसे टाटा नेक्सॉन के केस में आठ साल की वारंटी है बैटरी पे, मेरा ब्रेक इवन हुआ नहीं कि बैटरी की वारंटी चली गई। अब बैटरी को अगर कुछ होता है उसके बाद आठ नौ सालों में, वैसे भी कैपेसिटी तो नीचे जाएगी ही, आठ नौ साल बाद वारंटी के बाद अगर मुझे बैटरी रिप्लेस करनी है तो वो कार की टोटल कॉस्ट का फोर्टी परसेंट के आसपास है। यानी अगर अट्ठारह उन्नीस लाख की गाड़ी है ना, तो छः सात लाख की तो उसकी बैटरी ही है, यानी बैटरी कॉस्ट बहुत सब्सटैंशियल है। तो अगर आठ नौ साल बाद जब आप अपनी petrol car वर्सेस ईवी में ईवी की कॉस्ट रिकवर कर ही पाए हो और आप पे सात लाख का बैटरी का खर्चा आ जाए, तो उस केस में आपको ओवरऑल ईवी महंगी ही पड़ने वाली है। तो अगर मैं प्योरली इसको फाइनेंशियल टर्म्स में देखूं तो there is nothing to choose from. अगर आप दस हजार मॉडरेट यूजर हो कार के और दस साल कार को रखने वाले हो, तो प्रॉबेबली आप दोनों में से कुछ भी चूज कर सकते हो। हाँ, अगर आप दस हजार नहीं चलाने वाले हो, आप पंद्रह हजार चलाने वाले हो, आप बीस हजार चलाने वाले हो, मान लो बीस हजार आप गाड़ी चलाने वाले हो, उस केस में क्या होगा कि ये जो आठ नौ साल का रिकवरी पीरियड है ना, ये कम होकर चार पांच साल का हो जाएगा। फिर ईवी आपके लिए बहुत सेंस बनाने वाली है, फिर ईवी बेटर हो सकती है। तो कितनी रनिंग है, लेकिन एक मोस्ट केस में एक एवरेज फैमिली की दस हजार से ज्यादा के ऊपर रनिंग हो नहीं पाती। रिवर्स केस, अगर आपकी रनिंग पांच हजार ही है तो आप ईवी का पैसा कभी भी रिकवर नहीं करने वाले, बीस साल लग जाने वाले हैं, तब तक दो बार आपको बैटरी बदलनी पड़ जाएगी। तो एक मॉडरेट एवरेज रनिंग वाली अगर फैमिली है, दोनों में से कुछ भी चूज करो, फाइनेंशियली सेम थिंग होने वाला है। बहुत हाई रनिंग है ईवी की तरफ जा सकते हो, लेकिन बहुत हाई रनिंग है तो दिन में अगर दो सौ किलोमीटर ढाई सौ किलोमीटर की रनिंग है तो आपको हमेशा रेंज की एंजाइटी होगी कि यार बैटरी चलेगी कि नहीं, मैं कहां चार्ज करूंगा। तो इसलिए टैक्सी जैसे इसको यूज भी नहीं किया जा सकता बहुत ज्यादा, वो चलेगी ही नहीं, किसी दिन पांच सौ किलोमीटर जाना है तो आप क्या करोगे। तो इसलिए अभी अगर मैं सिर्फ मैथमेटिक्स से बोलूं तो मोस्ट केसेस में 50-50 है, क्या चूज करो। ईवी लेना सस्ता है, ज्यादा किफायती है, ऐसा अभी तो बिल्कुल नहीं है, हो सकता है आगे ऐसा हो जाए। अब एक बात आती है प्रांजल, जिम्मेदारी का क्या, एनवायरमेंट का क्या? सिर्फ अपने पैसे के लिए हम petrol कार की तरफ जाएं कि, और बात तो बराबर ही है, तो अगर बात बराबर है petrol और ईवी में तो हम कुछ प्लैनेट के लिए अच्छा कर लेते हैं, ईवी ले लेते हैं, पॉल्यूशन मिटाने में हम मदद करेंगे। हम्म, अच्छा ख्याल है और होगा भी, कुछ हद तक होगा भी, लेकिन जितना हम सोचते हैं ना उतना नहीं होगा। क्यों पता है? क्योंकि अगर हम बिजली से चलने वाली कार यूज करेंगे तो बिजली की खपत बढ़ेगी, और भारत में 70% बिजली, 70% इलेक्ट्रिसिटी आज भी कोयले से बनती है। सो हम कोयला ज़्यादा बर्न करेंगे, उससे भी पॉल्यूशन होता है। हाँ, एक बेनिफिट है कि शहरों का पॉल्यूशन कम हो जाएगा, लोकलाइज्ड पॉल्यूशन कम हो जाएगा, हमारे मेट्रो में गाड़ियों से निकलने वाला धुआं कम हो जाएगा, लेकिन पावर प्लांट वाला पॉल्यूशन बढ़ जाएगा। और फिर भी ईवीज बेटर है क्योंकि 30-35% बिजली तो एक्चुअली नॉन पॉल्यूटिंग सोर्सेज से होती है, तो हम उतना पॉल्यूशन तो कम कर ही रहे हैं। 30-35% पॉल्यूशन एक EV car कम करती है, मैं आज ये मानूंगा, वर्सेस अ petrol car, क्योंकि 35% जो बिजली है वो नॉन पॉल्यूटिंग सोर्सेज से होती है। और दूसरा, शहरों से पॉल्यूशन हट के आइसोलेटेड स्पेसेस में हो जाता है, तो हमारे फेफड़ों में उतना प्रदूषण नहीं जा रहा है। ये दो बेनिफिट्स बिल्कुल हैं। लेकिन एक मेंटल स्ट्रेस ईवी बढ़ा देती है रेंज एंजाइटी का। अगर मेरा रोज का चलना है जिससे 20-25% 30% बैटरी खर्च होती है और मेरी बैटरी कार की 50% है, मैं सोचा था अभी तो कल के बाद चार्जिंग में लगाऊंगा, कल 25-30% खर्च हो जानी है, कल अचानक से मुझे कहीं दूर जाना है, मेरी बैटरी 100% चार्ज नहीं है और मैं नहीं जा पाऊंगा, मुझे प्लान करना पड़ेगा, वहाँ चार्जर है, वहाँ है, वो ढाबे पे रुक के खाना खाऊंगा, वहाँ हो सकता है पहले से कोई कार लगी हो, तो मेरा ट्रिप डिले हो जाएगा और दिमाग में हमेशा नज़र बैटरी पे जाएगी। petrol में ये प्रॉब्लम नहीं है, 2 मिनट में डलवाया, 400 किलोमीटर चले। तो स्ट्रेस थोड़ा ईवी ज़्यादा देती है। एनवायरनमेंट के लिए आज बेटर है। जैसे जैसे भारत में नॉन पॉल्यूटिंग सोर्सेज से और बिजली बनने लगे, ईवीज बहुत बेटर होती जाएंगी, लेकिन मेंटल स्ट्रेस आज एक ईवी थोड़ा सा ज़्यादा देती है, तो ये उसका डाउन साइड है। तो अभी तक ज़रा एक बार स्कोर कार्ड देख लेते हैं। अपफ्रंट कॉस्ट में petrol car better, insurance cost में petrol car better, running cost में ईवी बेटर है, मेंटेनेंस कॉस्ट में ईवी बेटर है, एनवायरनमेंट के लिए ईवी बेटर है, स्ट्रेस में petrol car बेटर है, लेस स्ट्रेस आपको देगी। तो अभी तक तो एकदम बराबर बराबर हो गया है, ये तो टाई हो गया। क्या किया जाए, टाई ब्रेकर कैसे होगा? टाई ब्रेकर होगा थर्ड ऑप्शन से। थर्ड ऑप्शन है hybrid cars, major hybrid cars. Toyota ने निकाल दी है, मारुति ने निकाल दी है, होंडा ने निकाल दी है। इसमें क्या होता है, इसमें जब ज़रूरत हो कि कार पे के इंजन पे लोड कम है, स्मूथ रोड है, कार पे कम लोग बैठे हैं, तो वो कार रफली पूरी ईवी मोटर पे चलती है। और जब चढ़ाई है या लोड बहुत ज़्यादा है तो petrol इंजन भी किक इन कर देता है, petrol प्लस ईवी दोनों मिलके उस गाड़ी को चलाते हैं। तो ज़रूरत पड़ने पे वो प्योर ईवी, ज़रूरत पड़ने पे प्योर petrol, ज़रूरत पड़ने पे दोनों मिलके। इसके बेनिफिट क्या है? पहला, हम इसको भी कॉस्ट से डिस्कस करते हैं। तो रफली ये प्योर ईवी कारों से 15% के आसपास महंगी है, यानी ये एकदम बीच में है। petrol कार्स उससे 15% महंगी होती है, ये हाइब्रिड कार्स उससे 15% महंगी होती है प्योर ईवीज, ये एकदम बीच में है। petrol कार को चलाने की कॉस्ट आठ नौ रुपए पर किलोमीटर, ईवी को चलाने की कॉस्ट एक डेढ़ रुपए पर किलोमीटर। अब हाइब्रिड कार यहां भी एकदम बीच में है, ये ना आपको एवरेज दे देंगी 20-22 का, यानी petrol कार से लगभग डबल, क्योंकि आधे टाइम तो ये ईवी पे चल रही है, तो petrol कार से लगभग डबल एवरेज, लगभग डबल तो नहीं बट आसपास, जिससे इसकी रनिंग कॉस्ट जो एक petrol कार की है आठ साढ़े आठ, इसकी रनिंग कॉस्ट आ जाती है साढ़े चार पांच रुपए, क्योंकि ये बीस बाईस का एवरेज दे देगी। जहां नेक्सॉन आपको बारह का एवरेज दे रही थी, उससे सिमिलर इस तरह की कार बीस बाईस पर किलोमीटर का एवरेज दे देगी, यानी रनिंग कॉस्ट साढ़े चार पांच रुपए आ जाएगा। कॉस्ट अगर नेक्सॉन में हाइब्रिड आती तो जैसा मैंने बाकी कारों में देखा कि उनके petrol वर्जन से ये डेढ़ दो लाख रुपए महंगी होती है, तो अगर नेक्सॉन की ईवी होती तो ये साढ़े सोलह, sixteen and half, seventeen lakhs के आसपास में होती। ईवी उन्नीस पे, petrol पंद्रह पे। अब अगर मैं इसका भी, जैसे हमने ईवी और petrol कार का कंपैरिजन किया था, इसका भी ब्रेक इवन बताऊं, आप petrol कार से डेढ़ लाख रुपए ज्यादा दे रहे हो, इसकी रनिंग कॉस्ट है पांच रुपए पर किलोमीटर। दस हजार किलोमीटर अगर पर ईयर चलेगी तो इसकी रनिंग कॉस्ट आएगी पचास हजार रुपए साल की। petrol कार की आ रही थी एट्टी थाउजेंड, यानी I am saving thirty thousand per year, डेढ़ लाख रुपए एक्स्ट्रा दिए मैंने वन पॉइंट फाइव से टू के बीच में, यानी इसका ब्रेक इवन भी छह से सात साल में ही है जो ईवी का है। तो कॉस्ट वाइज तीनों ही सेम है। ईवी पे आपको अपफ्रंट चार लाख रुपए एक्स्ट्रा देने हैं, नेक्सॉन के केस में ब्रेक इवन छह सात साल में आएगा। हाइब्रिड में डेढ़ दो लाख रुपए एक्स्ट्रा देने होंगे अगर नेक्सॉन की आती है, बाकी मॉडल्स का मैं एग्जांपल ले रहा हूं, नेक्सॉन की तो आती नहीं, तो इसका ब्रेक इवन भी वो दो लाख वसूलने में, क्योंकि इसकी रनिंग कॉस्ट पचास हजार रुपए साल की है, petrol वाले की अस्सी हजार है और ईवी की दस हजार है, इसका ब्रेक इवन भी छह सात साल में ही आएगा। तो तीनों ही कारों में से आपको किसको चुनना है कॉस्ट वाइज तीनों बराबर पड़ने वाली हैं। तो फिर ये थर्ड ऑप्शन अच्छा कैसे हुआ, ये टाई ब्रेकर कैसे हुआ? दो कारणों से। ये एनवायरमेंट के लिए petrol कार से बेटर है, डबल बेटर है, क्योंकि एवरेज डबल है, तो उस कार से आधा petrol जलाएगा, यानी आधा petrol से, यानी आप एनवायरमेंट को जो लॉस petrol कार के मुकाबले कर रहे हो, एनवायरमेंट को जो पॉल्यूशन, वो फिफ्टी परसेंट कम हो गया।
एक तो ये अच्छी बात हो गई। दूसरी इसमें अच्छी बात, आपको जो ईवी में प्रॉब्लम है ना रेंज एंजाइटी का, चल पाएगी कि नहीं, मेरे को अचानक से 400 किलोमीटर दूर जाना है तो ये मेरी प्राइमरी कार नहीं हो सकती, सेकेंडरी कार ही हो सकती है, प्राइमरी कार तो petrol ही होगी, वो प्रॉब्लम खत्म। ये हाइब्रिड कार है, बैटरी पूरी जीरो भी हो जाए तो एवरेज इसका petrol car वाला हो जाएगा, लेकिन petrol से भी आप मजबूरी में जा सकते हो। तो जरूरत पड़ने पे ये हाइब्रिड है, जरूरत पड़ने पे ये प्योरली petrol है, और जब ढलान है या लोड कम है तो ये प्योरली ईवी भी है। ये कार बहुत फ्लेक्सिबल है। पॉल्यूशन petrol कार से हाफ, रेंज वाला प्रॉब्लम ईवी में जो होता है वो इसमें है ही नहीं, और किफायती कॉस्ट में तीनों ही बराबर। लेकिन इसका कोई डिसएडवांटेज नहीं है, दोनों के डिसएडवांटेजेस को ये कम कर देती है और इसका खुद का कोई डिसएडवांटेज नहीं है। इसीलिए आज अगर मैं कार ले रहा होता तो मैं जाता एक प्योर हाइब्रिड की तरफ। तो उम्मीद करता हूं कि इस एक वीडियो से अगले एक दो सालों के लिए ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना है कि हाइब्रिड, petrol और ईवी में से कौन सी लेनी चाहिए। मुझसे पूछोगे तो हाइब्रिड लेनी चाहिए। This is pranjal kamra signing off. और जाने से पहले इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा जो भी कार लेने की सोच रहा है। और अगर इस वीडियो से आपकी मदद हुई हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल नहीं भूलना है। Bye bye.